नमस्कार मैं कनक आप देख रहे हैं अट प्रकाश आए लगए डालते हैं आज की कुछ खाथ ख़बर पर चंडीगड जिरखपुर हाइवे पर वहांचालकों को महीने से आ रही दिक्कत अब जल्द ही दूर होने वाली है यहां हाईवे पर बन रहे फ्लाई ओवर का काम कुछ ही दिनों में पूरा होने वाला है चंडीगड से जिरखपुर जाने वाले ट्रैफिक के लिए फ्लाई ओवर का रास्ता बन कर त्यार हो चुका है इस पर ट्रैल भी किया जा चुका है बीते शुक्रुबार को यहां ट्रैल के तौर पर बसे और मोटर साइकल कार आदी भाहन चलवाए गए थे वहीं जिरखपुर से चंडीगड जाने वाले सेक्शन पर काम जल्दी ही पूरा होने वाला है इस फ्लाइ ओवर का इस महीने उधगाटन होगा जानकारी के मुताबिक 10 दिसंबर तक यह फ्लाइ ओवर पूरी तरह से फंक्शनल हो जाएगा लगभग 10 करोण रुपे की लागत से बनने वाले इस फ्लाइ ओवर को पहले 3 अगस्त तक बन कर तयार होना था वही इसके बाद अक्टूबर के अंत तक इसे पूरा करने की डेडलाइन रखी गई थी हाला कि कंस्ट्रेक्शन, मटेरियल और मजदूर की कमी के चलते देरी होती रही मुहाली के डिप्टी कमीशनर ने बीते 1 दिसंबर को इस फ्लाइ ओवर का दौरा किया था इसके बाद 2 दिसंबर को ट्राइल बेसिस पर एक सेक्शन पर ट्राफिक निकाला गया था अभी इस फ्लाइ ओवर के नीचे अंडर पास का निर्मान कारे बाकी बचा है वही सर्विस रोड के साथ सीवेज के गड़े भी भरे जाने है फ्लाइ ओवर के निर्मान के चलते सर्विस लेन में गड़े पड़ गए है यहाँ वहां चालकों को भारी दिक्कते हो रही है वही एम्बुलेंस को गुजरने में भी दिक्कत हो रही है इन गड़ों को भरा जाएगा सड़क की रिकापॉर्टिंग भी हो सकती है